नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। और दोस्तों आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको पांच ऐसे प्लगइन के बारे में बताऊंगा जिससे आप अपनी वेबसाइट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यानी कि माइग्रेट कर सकते हैं। अगर आपकी वेबसाइट दूसरे सर्वर में है और आप दूसरे सर्वर में जाने चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ता है कि अपनी वेबसाइट की सारा डिटेल्स, सारा जितने भी आपके डेटा होता है वो सब डेटा आपको दूसरे सर्वर में डालना पड़ता है। तो आज हम आपको पाँच प्लगइन के बारे में बताएंगे। और दोस्तों एक आपको मैं बताऊंगा होस्टिंग से। अगर आपकी वेबसाइट किसी और होस्टिंग में है, आप होस्टिंगर में आने चाहते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको होस्टिंगर में चार पांच डिटेल्स डालनी पड़ती है। उन डिटेल डालने के बाद दोस्तों आपकी वेबसाइट एक या दो दिन में ट्रांसफ़र हो जाएगी। आपको कुछ नहीं करना होता है, सब कुछ यहाँ पे आपको होस्टिंगर करके देते हैं। तो यहाँ पे सिंपली आपको मैं जाता हूँ यहाँ पे प्लगइन्स में, मैं आपको दिखा देता हूँ कि पांच प्लगइन कौन-कौन से हैं और कैसे करके आपको माइग्रेट करना होता है। सबसे पहले दोस्तों आपको प्लगइन को ऐड न्यू प्लगइन करना होता है, यानी कि आपको जिस प्लगइन के हेल्प से आपको अपनी वेबसाइट को ट्रांसफ़र करना है उस प्लगइन को आपको यहाँ पे सबसे पहले एक्टिवेट करना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे एक प्लगइन को आपको दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ all in W P migration. अब मैंने यहाँ पे सर्च किया तो यहाँ पे प्लगइन्स आ गया आपका all in one W P migration करके। तो आपको सिंपल यहाँ पे इंस्टॉल नाउ करना है, देन एक्टिवेट करना है। तो यहाँ पे मैंने जितने भी प्लगइन्स हैं वो मैंने यहाँ पे सारे प्लगइन्स को एक्टिवेट करके रखा हुआ है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ इंस्टॉल प्लगइन्स पे और यहाँ पे बता देता हूँ कि कौन-कौन से प्लगइन्स हैं। तो फर्स्ट है आता है यहाँ पे all in one W P migration. जब आप इस प्लगइन को इंस्टॉल करोगे, एक्टिवेट करोगे तो आपको यहाँ पे इस तरह का दिखाई देगा। तो हमें क्या करना पड़ता है, सबसे पहले आपको क्या करना है, पुराने सर्वर से आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट करना होता है। ठीक है, जब आप यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट टू क्या करना है, फाइल करना है। आप चाहे तो यहाँ पे गूगल ड्राइव में भी डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि हमें सबसे पहले यहाँ पे डाउनलोड करना होता है। उसके बाद आपको क्या करना है, जब आप यहाँ पे फाइल पे क्लिक करके यहाँ पे डाउनलोड कर दोगे तो डाउनलोड करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे दूसरे सर्वर में आपको क्या करना है, all in one W P migration plugin को एक्टिवेट करना है और देन वहाँ पे इंपोर्ट करना है। जब हम यहाँ पे इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इंपोर्ट फ्रॉम करना है और जहाँ पे आपने डाउनलोड किया, अगर आपने गूगल ड्राइव में करना है तो गूगल ड्राइव पे आपको क्लिक करना है। अगर आपने फाइल पे डाउनलोड किया तो आपको फाइल पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे चूज़ फाइल करना है, आपने जहाँ पे भी डाउनलोड करके रखा हुआ है। ठीक है, इतना सा आपको करना है। उसके बाद यहाँ पे आपकी वेबसाइट माइग्रेट हो जाएगा। ओके, अब आते हैं हम यहाँ पे सेकंड प्लगइन्स पे। मैं यहाँ पे ऑल प्लगइन्स पे जाता हूँ और सेकंड प्लगइन्स आपको मैं बता देता हूँ कौन सा है। ठीक है, अब सेकंड प्लगइन्स है दोस्तों, यहाँ पे है duplicator. तो duplicator में भी दोस्तों आपको क्या करना पड़ता है, जैसे आप यहाँ पे duplicator प्लगइन को एक्टिवेट करोगे, जब आप एक्टिवेट कर दोगे उसके बाद यहाँ पे लेफ्ट साइड में आएगा duplicator करके, तो आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट न्यू करना है।
क्रिएट न्यू आप जब करोगे तो क्रिएट न्यू करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद हमारे यहाँ पे जो वेबसाइट है वो स्कैन करेगा। तो स्कैन करने के बाद दोस्तों आपको जो जो यहाँ पे डिटेल्स मांगेगा वो सब डिटेल्स आपको यहाँ पे करना है। अब आते हैं हम यहाँ पे थर्ड प्लगइन पे कि थर्ड प्लगइन कौन सा है। तो थर्ड प्लगइन यहाँ पे है दोस्तों अपड्राफ्ट करके। तो अपड्राफ्ट में भी दोस्तों आप यहाँ पे फ्री में जितने भी आपकी वेबसाइट में डेटा है आप यहाँ पे इस प्लगइन से, updraftplus प्लगइन से सारा डेटा को आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो updraftplus प्लगइन मैंने दोस्तों यहाँ पे एक्टिवेट नहीं किया हुआ, तो मैं आपको बता देता हूँ ऐड न्यू आपको करना है और कौन सा प्लगइन है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो आपको करना है यहाँ पे सिंपल अपड्राफ्ट करके, updraftplus करके एक प्लगइन है, उस प्लगइन के हेल्प से भी आप अपनी वेबसाइट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। updraftplus WordPress backup plugin करके इस प्लगइन को आपको इंस्टॉल now करना है, देन एक्टिवेट करना है और एक्टिवेट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे सिंपली अपनी वेबसाइट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्लगइन पर आते हैं हम। नेक्स्ट प्लगइन है दोस्तों यहाँ पे migrate guru करके। तो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा migrate guru करके। इस प्लगइन से भी दोस्तों आप अपनी वेबसाइट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और यहाँ पे सिंपली आप जैसे यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ migrate guru पे, और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, अपने ईमेल आईडी डालनी है। और ईमेल आईडी डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पे माइग्रेट साइट करना है। इतना आपको करना है और आगे जाके थोड़ी सी आपको और डिटेल्स डालनी होती है, उसके बाद आपकी वेबसाइट यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों आते हैं हम लास्ट प्लगइन पे। इसके बाद दोस्तों जब लास्ट प्लगइन आएगा उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे होस्टिंगर से अपनी वेबसाइट को माइग्रेट करना है। तो यहाँ पे दोस्तों लास्ट प्लगइन है BackupBuddy करके। इस प्लगइन के भी हेल्प से भी आप अपनी वेबसाइट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आज मैंने आपको बताया कि पांच प्लगइन जिनसे आप अपनी वेबसाइट को माइग्रेट कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो पहला कौन सा है, all in one W P migration. Second है दोस्तों यहाँ पे migrate guru, थर्ड है दोस्तों यहाँ पे updraftplus और फोर्थ है यहाँ पे duplicator और दोस्तों यहाँ पे फाइव है BackupBuddy. अब आपको दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपकी वेबसाइट किसी और सर्वर में है और आप होस्टिंगर में आने चाहते हैं तो आपको दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे होस्टिंगर पे आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपको आना है यहाँ पे माइग्रेट वेबसाइट पे, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है कि अपने वेबसाइट और अपने सर्वर यानी कि पुराने सर्वर के आपको यहाँ पे डिटेल्स डालनी होती है। तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे रिक्वेस्ट होस्टिंग माइग्रेशन करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे डब्ल्यू पी एडमिन यूआरएल है, यानी कि आपको अपने डब्ल्यू पी वर्डप्रेस का लॉगिन की डिटेल्स डालनी है। यूआरएल जैसे हम क्या डालते हैं यहाँ पे कुछ भी, जैसे यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, जैसे यूट्यूब का ही है, तो आपको क्या करना है यूट्यूब डॉट कॉम डालना है और यहाँ पे डब्ल्यू और यहाँ पे एडमिन करके हम डालते हैं। ये सब यूआरएल आपको कॉपी करने हैं और यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद है यहाँ पे W P admin user name, आपको अपने वर्डप्रेस के यूज़र नेम डालना है और यहाँ पे पासवर्ड डालना है। और यहाँ पे होस्टिंग प्रोवाइडर यानी कि आपकी वेबसाइट जिस पुराने होस्टिंग में है उसका आपको यहाँ पे यूआरएल डालना है, उसका पासवर्ड डालना है और यहाँ पे यूज़र नेम डालना है। ठीक है, इतना आपको करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट करना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक या दो दिन वेट करना पड़ता है। उसके बाद आपकी वेबसाइट यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगी, माइग्रेशन हो जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों सिंपली आज मैंने आपको बता दिया कि कौन-कौन से प्लगइन है जिनसे आप अपनी वेबसाइट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, माइग्रेशन कर सकते हैं। तो I hope you कि दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपसे एक रिक्वेस्ट करने चाहूँगा कि दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।